प्रेजेंटेड वाई एग्रिकल्चर क्लासेस मुरेना के बारे में आज हम देखते हैं इन वैसी आपको साइट कोई प्रसन मिल जाए इस बार कि उसके बारे में मैं आपको बता रहा हूं चेप्टर का नाम आपको पता ही है पहले से ही अपको पसलत पादन का छप्र नमर ती मैन्यूर्स हम पढ़ने जा रहें है तो आज हमने पिछले 3 विडियो में हम पढ़ चुक हैं गोवर की खाद के बारे में हम दूसरा अम हरी खाद के बारे में पढ़ चुक हैं और तीसरा पढ़ा सब्सक्तिकन है कल कि कमपोश्ट खाद के बारे में आज हम जाने काई करें कि क्या होता है तो देखते हैं क्या होता है पहला प्रस्वांता है कि कंपोश्ट खाद कहते किसी हैं तो कंपोश्ट खाद वह खाद होती है जिसमें घर का कूड़ा करकट मनिश्वां का मलपदात पसुआं का गोवर और साथी साथ पेड़ पौदों के जो अवसेस होते हैं उन सब को अच्छी तरीके से सडा कर जो कहते हैं तो आपको समझ में आया होगा द्वारा से मैं एक पाद फिरृपीट कर रहा हूं किसी कहते हैं कंपोश्ट खाया हूँ होती है जिसमें घर का कूड़ा करकट जितना भी खरकट जितना भी कूडा करकट निकलता है निकलता है राध वाध चूले की बगरा की तो वह सारी के सारी चीज़ें दूसरा हमारे आसपास पसुओं का गोबर है वो मनुष्णों का मलपदार्थ भी इसमें डाला जाता है और पेड़ पौदों के पत्तियां तनांस खर्पतवार जो अफसेस होते हैं पेड़ पौदों के वो इसमें डाले सबसे पहले हम बात करते हैं इंद दोर विदी सबसे पहले हम बात करते हैं इंद विदी अम्पोष्ट खाद बनाने की इंद और विदी नम्मर दो बैंगल और विदी नम्मर तीन एडिको विदी नम्मर चार नाड़ विदी नम्मर पांच माया दास विदी और नम्मर चार बरसा रितू में कमपोष्ट बनाने की विदी नम्मर बिदी तो यह प्रता हैं जो हम किसके लिए प्रियोक करते हैं कमपोष्ट बनाने की लिए प्रकार की यह प्रियोक करते हैं के सबसे पेली विधी का नाम हैं इंदवर बिदी दूसरी बीदी का नाम है बैंगलौर बिदी तीसरी विधी का नाम है 4 गदी 5 गद का और उन विदियों के नाम है पहली इंदौर विदी और दूसरी विदी बैंगलोर विदी ये दो विदिया ज्यादा इंपोर्डेंट है इनको हम पूरा पूरा पढ़ेंगे और बाद वहां के इन विदियों को हम सिर्फ नाम से ही जानेंगे तो अब हम पढ़ते हैं इंदौर तो सबसे पहले हम इन दोर विधी के बारे में बात करते हैं तो देखते हैं इन दोर विधी कंपोश्ट खाद बनाने की इस विधी को सबसे पहले किस ने विक्सित किया था डॉक्टर हावर्ड ने हम देखते हैं पर बनाने की इस विदी को सरफित्मrah का 1331 में विक्षित किया करल मैं इस विदीं तो निए और कहां की आज फेंटिबी इस स्वेट्स प्रने Kennedy इस विदी का नाम इंदर विद्धी रखा गए तो यहां तक समझ में आज आखे चलते हैं कि इस खाद के गड़े को इंदर विदी के दवारा जब खाद का जो गड़ा इस विद्धी से गंपोष्ट बनाने के लिए यहक्म पूष्ट जमा करने के लिए कितने आकार का गड़ बनाते हैं इस बिरी इंदार बिदी से कमपोश खाथ बनाने के लिए 4.2 into 0.9 into 0.6 मीटर आकार के हम गड़े त्यार करते हैं यहां पर जो गड़े इंदार बिदी में जो गड़े त्यार किया आते हैं वो जोड़े का मतलब है इस तरीके से जोड़े में और एक जोड़े से दूसरे जोड़े की तूरी 3.60 मीटर रखी जाती है द्वारा से हम यहाँ तक समझते हैं कंपोष्ट बनाने के इस विदी को सन 1930 में डॉक्टर हावर्ड ने विक्सित किया था इस विदी से कंपोष्ट बनाने के लिए 4.2 x 0.9 x 0.6 मीटर नाफ के गड़े बनाई जाते हैं जो जोड़ियों में होते हैं तता एक जोड़े से दूसरे जोड़े की दूरी कितनी रखते हैं 3.60 मीटर रखते हैं अब आम इन गड़्ड़ों के बारे में देखते हैं इन गड़्ड़ पसूँ का गोवर है मूत्र है पतियां है जो पसूँ का खाने का जो चारा बचता है वह खरपतवार है इस सबी किसके रूम है परत दर परत भरते तरह बर दें तो देखते हैं है । फरत जबहर चुका है गड़ा बने के बाद हम पहले प्रपाह सढ़ जाए । सढ्रदने के बाद हम क्या करते हैं इसको इस घ्ड़े में घरा रहने देते यह बगलबार घड़ा है इसको खाली छोड देते जब यह कड़्णा तींस प्ता यानि लगवा 21 08 23իंus कृ जाते है हैं इंभ्र क्या करते हैं इस घड़े की पलटाई हम इस 기त even यानि इस गड़्डे से हम खाद को क्या करते हैं खाबड़े की सायता से हम इसमें से निकाल कर और इस गड़्डे में भर देते हैं अब यह गड़्ठा भर गया यह गड़्ठा भर गया को थो दो सप्ते बाद क्या करते हैं कि वापेस इसी प्रगार्ट जाते हैं कि जिख तीन से चार बार यही पिरेंगत दोर आयजाती है और उसके बाद एक आपको एक भुर्वरी कंपोष्ट खात्यार हो जाती है और इसको हम इंदौर विदी से खात्यार करने की विदी कहते हैं द्वारा से एक बाद फिस समझेंगे कंपोष्ट बनाने की इस विदी को सर्फ प्रता में डॉक्तर हावर्ड ने विक्सित किया था है इसमें जो गड़े होते हैं जोड़ियों में बनाए जाते हैं और एक जोड़ी गड़े से दूसरे जोड़े गड़े की दूरी 3.6 मीटर रखी जाती है इसके बाद इन गड़ो यह साथरी कार तर्म दोरया जाती हैं पर यही पुर्किर तीन से चार बार गड़ोह जाती है और इस प्रकार से हमें चार को इने मगशा भूराक कमपोश फॉराक फॉरी खार बनकर ट्यार फॉय कर सब तरह है यह तो बही आखिवारी इंदार फीदी के बारे अब हम अग möchte है अगली बीदी के बारे में को अगली एक वेमकनार बीदी अगले विदी कौन सी है बैंगलॉर विदी के बारे में पढ़ते हैं तो कंपोष्ट बनाने की इस विदी को Cn आचार ने बैंगलॉर में बिक्सित किया था इसलिए याई बैंगलॉर कंपोष्ट बनाने की इस विदी को किसने बिक्सित किया था ही कि और शू आजार हम पोश्ट बनाने कि इस बेदी को cn fl ने बिकसित किया rebuilt कि मेकलाय में बैंगलॉर में किया था इसलिए हम बैंगलॉर विदी के नाम से या इसे आचार विदी के नाम से भी जानतें इसमें खाद की कोई पलटाई नहीं करते हैं इसे के लिए सर्वसुदाइक जो आकार के गट्टे तयार किया जाते हैं तो 6 6X2x1 Sinn0 is 12x3 into 1.20oh changed यह बनांए के लिए हम जो गड्ट तयार करते हम कितने बड़े होने चाहिए कम से कम चोटे से चोटे 6 into 2 into 1 meter तता बड़े से बड़े 12 into 3 into 1.2 meter या 1.2 meter आकार के हम गड्डे तयार करते हैं ठीक है जब गड्डे तयार हो रहाते हैं तो इसमें आप आपको गड्ड्या बनाकर ही बताते हैं कि कैसे क्या करते हैं अब इस गड्डे में क्या करते हैं तो देखें सबसे पहले हम इसमें घास पूश की परट डालते हैं जो जितना भी खरप्रवार जितने भी घास होते हैं उन सब की हम 20-25 cm मौटी परट डालते हैं यहां लिखते हैं घास पूश कितनी सेंटीमेटर को मौटी परट है तो 20-25 cm यानि 20-25 cm सबसे पहले नीचे तरीम हम क्या डालते हैं घास पूश डालते हैं इसके उपर 5 cm मानभ मलमूत्र डालते हैं इसके उपर हमने क्या डाल दिया 5 cm मानभ मलमूत्र कितना 5 cm इसके उपर हम क्या डालते हैं एक से दो सेंटीमेटर क्या डालते हैं इसके उपर मिट्टी डालते हैं तो परट बनाते हैं मिट्टी इसके एक से दो सेंटीमेटर एक से 2 cm उची हमने क्या बना ली परट बना अब यह तीन चीज नहीं हमारे पास और इनको हम क्या करते हैं जब तक गड़्डा हमारा जमीन से 30 cm उचाही तक न भर जाए इनको क्या करते हैं रिपीटेसन इनका करते रहते हैं यानि हमने पहले क तरीके से क्या करते रहेंगे जमीन से 30 cm की उंचा ही तक हम इसको भर देंगे जब यह घटा भर जाता है तो इसके उपर हम क्या डाल देते हैं 2.5 cm या धाई सेंटीमीटर मिट्टी की परद भी लगा देते हैं कि इतनी वह वीच्रा गड़ा है कि वे..? कि तो पॉइन्ट सेंटीमीटर मिट्टी की परै लगा देते और इसको बंद वनदद एसको हमारा धाक गद्डा कर दिया और लिपाई कर दे तक हमारी क्यों करते यह समय्ट्टी क्यों डालते हैं उपर से और लिपताई क्यों करते हैं इसका रीजन है क्योंकि इसमें मानम मल्मूत डला हुआ है जिसमें असे बद्भव आएगी या दुरगंद आएगी इसे रोकने के लिए दूसरा मख्यां इसके उपर बैठेंगे, इनको कम करने के लिए हम क्या करते हैं, इसे इसमें डालते हैं, इसके बार यह चार से पांच महीने तक, यह किसमें इस घड़े में भरा रहेगा, बंद बना रहेगा, चांज से पांच महीने मिन अच्छी तरीके से सड़ कर और क्या बन जाएगा एक खाद का रूफ ले लिता है और इसका पूर्चाम के तो मैं कर सकते हैं इसके वारे में कहा जाता है कि या खाद गोवर की खाद से भी अच्छी होती है इसका प्रयोग आप लोग बना कर खेतों में कर सकते हैं तो यह आपको समझ में आया होगा यह एक बार फिर से मैं आपको बता देता हूं हो शौर्ट में बैंगलोर विदी इस विदी को सीन आचारी ने बैंगलोर में बिक्षित किया था इसके लिए सर्वसुद्धा एक ता करकिकितने होते के जाते गड़ों में सबसे पहले हम क्या अबते हैं 20 से 25 सेंटी मीटर घास को परते हैं उसके उपर 5 सेंटीमीटर मानम मनमुत्र डालते हैं उसके ऊपर एक से दो सेंटिमेटर मिंट्री डाल जाते हुए और इसको परत तरक भरते हैं जब速 गड़्डर जमीन से 30 मिंट्धी ना बहा जाए कि जब गड़्ड जाता है धिसके उसके उसके है बंदी की परद हम उसमें डाल देंगे तो बंद जाता है और उसकी लिपाई कर देते लिपाई करने के बाद हम क्यों करते हैं तो इसका रीजिन यह है कि इस मैंसे जो माना मनमूत्र उसकी जो दुर्गंद आती है उसको रोकने के लिए तता हम मख्यां इसके ऊपर ना बैठें उसके लिए हम इसमें उपर से बंद कर देते हैं और रिपाई कर देते हैं को चार से पांस में इसमें ही बंद रहता है ऑप बंद होने से अच्छी सढका कर वर में हो जाता है और इसे और से भरी अच्छी खात मांने गभरत ऑन गहाते कि मैं है तो यह प्रस्न आँग में लागान अगम प्रस्ण ने हमारा कंपोश्ट खात बनाने की indoor-Vidy तथा reglorविधी में क्या नंतर वैसे तो आ में यहीं से बना सक्ते है इंद नभी अधिया बैंगलोर विदी भी पढ़ाए उसके बारे में को बता देते ह। तो कमपोश खाल बना लेकी इंद्वरुदी तता बैंगलोग विधी में अंतर बताईए तो ये तो आप पर आ है बैंधर निक्तिया हम भैंगलॉग पाइड पॉइंट हम लिखते हैं कि इन्दौर्विदी में पश्पंग इसमें पदार्थों का बायू भी ये बिच्छिदन होता है इसमें कि पदार्थों का बायू भी ये भीच्छिदन हुआ होता है इसमें पताफ्त हो करते हैं जो आमने मटेरियल गट्टे डाला था इनदौर विदी में उनका जो बिच्छे दन का मतल्ड तूटना तूटने का कार किसके द्वारा होता है बायू के द्वारा द्वारा होता है क्योंकि बार दार पल्टा ही करते है जिए धिàng इंदनकी अंदर रहती है। उसके इसका डालों का टूटने का होता रहता है दूसरी साइट में इसमें बेंगलौर के तीने क्या होता है इसमें प्रतमसप्ता ये इसमें प्रतमसप्ता बायोविय बिच्छे रन तता इसके बाद अब आयोविय बिच्छे रन वो ता है तो इंदौर्विदी बैंगलोर्विदी में क्या नतर था इंदौर्विदी में हम कह रहे थी कि इसमें पतार्थों को बायोविय बिच्छे रन होता है जोकि बैंगलोर्विदी हम कह रहे हैं कि इसमें पतार्थों का पतार्थों का बायोविय बिच्छे रन होता है तता दु दूसरा पाइंट देखते हैं कि यहां काले भूरे रंग का महीन चूण होता है जो इंदर विदी के तोरह जो खात्यार होता है वो काले भूरे रंग का महीन चूण के रूम में पाया जाता है क्योंकि हम फावड़ों की फावड़ी की साहता से इधर से उधर काते हैं तो यह क्या हो जाता है बिल्कुल भूरा हो जाता है महीन चूण के रूप में नहीं होता है तो यहां महीन चूण के रूम में नहीं होता है तीसरा पायंट देखते हैं पावड़ों को इसके पोसक तर्त्वा जल्दी मिल जाते हैं कर लेता है जबकि इसमें तत्व याली पोसक तर्त्व देर से प्राप तो होते हैं कि इसमें क्या है बैंगलोर बिदीन के दारें खाथ पनाए जाता है कैसा होता है करदा कि उसमें घास मूस होते हैं तो लकड़ियां होते हैं जो आसानी से पिछे चोटे कणाव हो पैसे इसलिए ओपो सकत्त्व जो होते हैं वो देर से मित्टी में हैं मिलती हैं और देर से ही वह पोश्चत्त्व पौदों को मिल पाते हैं ठीक है नम्मर चार इसमें मज़्दूरी कि अधिक लगती है कि इसमें मज़्दूरी कैसी लगती है अधिक लगती है क्यों लगती है क्योंकि इसमें मज़्दूरी यानि खाद की पल्टाई की जाती है इसलिए इसमें मज़्दूरी कैसी लगती है अधिक लगती है कि इसमें मज़्दूरी कम लगती है इसमें महिदूरी कम लगती है इसमें क्या होता है महिदूरी कैसी होती है कम लगती है इसमें महिदूरी क्योंकि इसमें बलटने का कार करते है खाद को इसलिए इसमें महिदूरी कैसी लगती है महिनद ज्यादा लगती है और इसमें महिनद कैसी लगती है कम लगती है क्योंकि कि होती है कि इसमें पानी क्या आए सकता नहीं होती है कि इसमें क्या है कि जब खात की पल्टाई करते हैं तो इसे सडाने के लिए पानी डाल देते हैं और इसमें पानी की आविशित्ता नहीं होती है करते हैं इंदौर बैंगलोर विदी में अंतर बताई इस तरीके से दो प्रकार से पूछे जा सकते पहला इंदौर विदी में पदार्थों का बायुव विच्छेदन होता है जब कि बैंग मंहीं चोड के रूम में प्राव नहीं होता है इसके पोदों को इसके पोशक्तत … टो, शीक गरता से मिल जाता यह यह इसमें की पलटाई tourists इसलिए महीदूरी कैसी लगती है अधिक में लगती है और इसमें महीदूरी कम लगती है इसमें पानी की आवेशक्ता होती है इसमें यानी इंदौर विदी में जब हम खात की पल्टाई करते हैं तो इसमें पानी की आवेशक्ता थोड़ी बहुत पड़ती है ज़िए बैंग अगला प्रश्न है गोवर की खाद एवं कमपोश्ट खाद में अंतर बताईए गोवर की खाद और कमपोश्ट खाद में देखके अंतर गोवर की खाद कमपोश्ट खाद तो देखके गोवर की खाद और कमपोश्ट खाद में त्यान पर होता है तो गोवर की खाद के लिए गोवर का होना आविश्ट होता है पहला पाइंट गोवर की खाद के लिए गोवर का हुना अत्यावश्यक है पहल हुए पहला है गोवर की खाद मैं क्या हया कि धोवर की खाद बनाने के लिए गोवर का होना बहुत जरूरी है जब तक नहीं हो आ तो नहीं मना सकते इसमें कि गोवर का हुना है rikend कि आवेश्य नहीं है कि कमपोश्टार में गूबर का उना आवेश्य नहीं दूसरा पाइंग लेखते हैं इसमें कि बानस पत्यक अंसर कि अचेल है को ह paling होती है मैं इसमें कि इसमें बानस स्कूर्टी बार य verstehen कि कि बांस पत्यक अधिक होते हैं कर सी टाप कि जादा तर पूरा होता है किसका होता है बानस्पति भाग का ही होता है बानस्पति reject पॉलाओं के द्वारा ही ज्यादा तरिस्का जो भाब होता है कंपुष्ट खाद का वो बानस्पति की होता है तीसरा कि खाद बनाने में कि यह खाद त्यार करनी में कि तीन महीने का कि समय लगता है कि कंपुष्ट खाद त्यार करने में चार से पांच महीने का कि समय लगता है कि यह गोबर की खाद त्यार करने में तीन महीने का समय लगता है जबके कंपुष्ट खाद त्यार करने में चार से पांच महीने का समय लगता है नमबर चार इसे त्यार करने में पानी की आविशक्ता होती है गोबर को अच्छी तरीके से सडाने के लिए गोबर की खाद बनाने के लिए हमें बार-बार पानी शड़कना पड़ता है अच्छी खाद लेनी है इसमें पानी की आविशक्ता नहीं होती कि इसमें पानी की आविशक्ता नहीं होती है नमबर पास जिसके पास पसू होते हैं वही किसान इसे त्यार कर सकता है यहीं गोबर की खाद वही किसान त्यार कर सकता हो है जिसके पास पसू होते हैं जिनके पास पसू होंगे वही किसाने से त्यार कर सकता है इसमें कि इसे कोई भी किसान कि अध्यार कर सकता है इसे यानि कमपोश खाद को कोई भी किसान त्यार कर सकता है देखते हैं बार पुनें गोबर की खाद तता कमपोश खाद में अंतर बताई तो गोवर की खाद के लिए गोवर को ओना आथ आवशना अगर आप गोवर की खाद बना रहें तो इसके लिए आपको और आवर का होना बहुत ज़रूरी नहीं होता है दूसरा पांट इसमें बनस्पतिया नजर्म healthy यानि पिड्र प्रेंस बनस्पतियां बहुत कम होती ज़र्फ पर जर्द कर ख़ंश थी ज़र्ट तीन्याいます लेखते हैं यानि समस्वाइन कहा है जबकि कमपोश खाद त्यार होती है चार से पांच महीने में बनकर त्यार हो पाती है इसे त्यार करने में पानी क्याब सकता होती है गोबर की खाद अगर आप त्यार कर रहे हो तो आपको पानी उसमें छड़कना पड़ेगा सडाने के लिए तो उसमें पानी क्याब सकता होत कर पाएगा बना नहीं कर सकता इसे कोई भी किसान त्यार कर सकता यानि कमपोश खाद बनाने के लिए गोबर की आशिक्ता नहीं होती है इसलिए कोई भी किसान प्रेड़ पॉदाओं की पत्तियों की आशिक्ता होती इसलिए कोई भी किसान त्यार कर सकता